हेलो गाइस, चलिए हम बनाते हैं आज मूंग के छोले। तो आप देख सकते हैं हमारा मूंग अच्छे से फूल चुका है। फूल के हम इसका पानी थोड़ा थोड़ा सुखा लेंगे जिससे कि ये बहुत अच्छा हो जाएगा। फिर हम कुकर में इसको बनाएंगे। कुकर में हम तेल डालेंगे, फिर इसमें डालेंगे तेज़पत्ता, हरी मिर्च, लहसुन, लाल मिर्च, प्याज। उसको फिर हम अच्छे से फ्राई करेंगे। हम इसको भूनते जाएंगे, चलाते जाएंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि वो अच्छे से गल जाए। ठीक है, अब आइए हम गरम मसाला तैयार करते हैं। जीरा, दालचीनी, इलायची, जावित्री, लौंग, जायफल, काली मिर्च और जो भी आप डालना चाहें गाइस उसको डाल लें। अच्छे से उसको कूट लें, अच्छे से उसको कूट लें ताकि वो बारीक हो जाए। और फिर हम चलते हैं अपने छोले के साइड, जहां हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। और अब हम उसमें डालेंगे टमाटर। अगर आप टमाटर ना डालना चाहें तो वहाँ अमचूर पाउडर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि टमाटर बहुत महंगा है। अब हम इसमें डालेंगे कश्मीरी मिर्च, हल्दी पाउडर, छोले मसाला और जो हमने कूट के रखा था वो गरम मसाला। अब इसको अच्छे से हम मिला मिक्स करेंगे। फिर हम नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। फिर आप इसको मिलाइए अच्छे से ताकि मसाला भूनने तक मिलाते जाइए मिलाते जाइए। मसाला भून रहा है हमारा, आप देख रहे हैं कढ़ाई में तेल छोड़ चुका है। अब उसमें हम डालेंगे पानी, जितना कि हमें बनाना हो उस हिसाब से हम पानी मिलाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे अपना छोला, जो कि हमने मूंग फुला के रखा है थोड़ा सा सुखा के। जी गाइस, तो हमने अपना मूंग इसमें डाल दिया है। आप अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। दो मिनट इसको भी थोड़ा भून लीजिए, इससे बहुत ही सोनापन आता है, बहुत टेस्टी लगता है। अब देख सकते हैं ये तो पूरा अच्छे से भून चुका है। इसमें हम डालेंगे पहले पानी, जितने लोग हों उस हिसाब से पानी। अब इसको हम कुकर बंद कर देंगे और पंद्रह से बीस मिनट तक इसको हम पकाएंगे। गैस का फ्लेम नॉर्मली रहेगा, मीडियम फ्लेम ही। और देखिए हमारा सीटी पंद्रह मिनट पक चुका है ये। इसके बाद देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में, पूरा पक चुका है। अब आप इसको सर्व कर दें। Thank you guys, हमारे वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।